Hello guys and welcome back to the channel. मैं हूं Karan Baliyan और गाइस स्पेशली सिर्फ आप लोगों के लिए मैं सबसे पहले लेके आ रहा हूं maruti suzuki swift CNG की वीडियो। जिस टाइम पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं अभी तक यूट्यूब पर हमको किसी ने भी ये गाड़ी नहीं दिखाई है। अब हो सकता है कि जब तक मैं वीडियो अपलोड करूं तो शायद एक दो वीडियो आ भी जाए, लेकिन इतनी ज़्यादा डिटेल्ड वीडियो आप लोगों ने अभी तक नहीं देखी होगी इस गाड़ी की। और गाइस बिलीव मी, ये गाड़ी ना अपने कॉम्पिटिशन को किल करने के लिए आई है, क्योंकि यहाँ पे maruti ने क्लेम कर दिया है ऑलमोस्ट 33 किलोमीटर पर के जी सी एन जी का माइलेज, जो इसके सेगमेंट से ऑलमोस्ट 3 से 4 किलोमीटर ज़्यादा है पर के जी सी एन जी पर। अगर हम लोग इसे कंपटीशन की बात करें तो वहाँ पे आपको टाटा की टियागो मिलेगी, हुंडई की ग्रैंड आई टेन मिलेगी, लेकिन उन दोनों ही गाड़ियों से काफ़ी ज़्यादा माइलेज हमको देती है। और उससे भी बढ़िया बात यह कि गाड़ी का प्राइस भी काफ़ी सही रखा है maruti ने। अब एक और इंपॉर्टेंट बात है गाइस, पहले जो swift cng के साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी वो भी ऑलमोस्ट अब रिजॉल्व हो चुकी है, लेकिन एक नई प्रॉब्लम के साथ में। तो हर एक चीज़ के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि गाड़ी का प्राइस ऑलमोस्ट 90,000 आपको इंक्रीज होकर मिलेगा पेट्रोल से सीएनजी पर जाने में। और ये गाड़ी आती है टोटल 3 वेरिएंट्स में, VXI, VXI optional और ZXI। अब ZXI इसका टॉप वेरिएंट है और वही आज हमारे पास है। मतलब सीएनजी में आपको मैक्सिमम जितने भी फीचर्स मिल सकते हैं swift में, वो सारे आज आपको मैं इस गाड़ी में दिखा देने वाला हूँ। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, जैसे भाई गाड़ी के नॉर्मल रिव्यूज़ होते हैं कि ये है लाइट, ये है बम्पर, ये है टायर, वो सब कुछ दिखा के मैं आज दोबारा से आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि swift के सारे फीचर्स हम लोग पहले ही देख चुके थे। तो आज तो हमको सिर्फ और सिर्फ चेंजेस पर बात करनी है, गाड़ी में चेंजेस क्या है और कितने हैं। और एक और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात गाइस, आप लोगों को पता होगा कि गाड़ी में जो लेटेस्ट अपडेट आया था उस टाइम पर गाड़ी का इंजन छोटा कर दिया था एक सिलेंडर से। अब आपको इसमें 3 सिलेंडर इंजन मिलता है, तो पहले इसकी पावर काफ़ी कम हो गई और वाइब्रेशंस भी थे उस टाइम पर। लेकिन अब उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि जब गाड़ी में सीएनजी भी आ गई है तो यहाँ पे अब कुछ दमखम बचा है इस गाड़ी में या फिर सिर्फ वाइब्रेशन ही बचे है, तो उस पर भी आज हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे क्या कैसा सब कुछ सिस्टम। तो जल्दी से हम लोग स्टार्ट करेंगे अपनी वीडियो को, लेकिन उससे पहले भाई आप लोग गर्मी देखो इतनी ज़्यादा है कि ऐसे रुमाल रख के वीडियो बनानी पड़ रही है। अब 3-4 दिन में ये गाड़ी डीलरशिप पर चली जाती, वहाँ मैं आराम से एसी में वीडियो बना सकता था, लेकिन आपको भाई जल्द से जल्द मुझे वीडियो देनी थी। बदले में आपसे बस एक छोटी सी चीज़ चाहिए, नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है, जाओ उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि दिवाली तक हमको अपने टेन के कंप्लीट करने हैं और उसके लिए भाई मैंने अपना पूरा दमखम लगा रखा है, लेकिन आप फिर भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, तो जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो। And let's start with the video. So guys, सबसे पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि अगर आपको maruti suzuki का कोई भी प्रोडक्ट एकदम बेस्ट प्राइस पर और ऑन द टाइम चाहिए तो भाई maruti suzuki अरीना Muzaffarnagar की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। जाओ शोरूम से कॉन्टैक्ट करो, यहाँ से आपको अपनी गाड़ी बेस्ट डील पर अवेलेबल करवा दी जाएगी। और हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हुए बात करते हैं सबसे पहले गाड़ी के प्राइस की, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो उसके लिए मैं आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, आपको शुरू में ही बता देता हूँ, उसके बाद में हम बाकी की डिटेल्स देखेंगे गाड़ी की। तो भाई आपको टोटल 3 वेरिएंट्स में मिल रही है, मैंने आपको बताया था। तो maruti suzuki swift CNG VXI का प्राइस है 8,20,000 रुपये एक्स शोरूम, और maruti suzuki swift CNG VXI optional का प्राइस है 8,46,000, मतलब 8.46 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम, और जेड एक्स साइज का है 9.20 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम। तो ये हो गया इसका प्राइस। अब हम बात करते हैं गाड़ी की, तो सबसे पहले हम लोग इसका इंजन स्टार्ट करके देखेंगे कितने वाइब्रेशंस है यहाँ पे।
तो गाइज़ ये रहा गाड़ी का इंजन। भाई इतना ज़्यादा गर्म हो रहा है कि मेरे हाथ जल रहे हैं, तो आप लोग जल्दी से देख लो। भाई मैंने इसका एसी भी ऑन कर दिया है, तो भाई वाइब्रेशंस तो यहाँ पे अच्छे खासे आ रहे हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि गाड़ी में आवाज़ उतनी ज़्यादा नहीं है जैसे हम लोग टाटा की कार्स में देखते हैं। भाई वो इंजन ऐसे बुरी तरह से घरड़ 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 करते हैं, यहाँ पे एकदम ठीक है, कोई इतनी ज़्यादा आवाज़ नहीं कर रहा है ये इंजन। तो एक बार हम लोग इसको बंद करते हैं और बाकी चीज़ें देखते हैं। सो गाइस गाड़ी की बाकी फ्रंट प्रोफाइल बिल्कुल सेम है पहले जैसी, यहाँ पे आपको कोई विजिबल चेंज नहीं दिखेगा। वही एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प है, लेकिन ये आपको जेड एक्स आई में मिलेंगे, वी एक्स आई में तो शायद हेलोजन में ही मिल रही है। एलईडी डीआरएल्स भी है और हेलोजन टर्न सिग्नल्स है। फोग लैंप आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, ग्रिल बिल्कुल पहले जैसी है सेम। तो ये बात हो गई फ्रंट की। अब हम आते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल में। अब गाइस लुक वाइज तो देखो साइड से भी ये गाड़ी बिल्कुल सेम ही है, वही आपको अलॉयज मिलेंगे, वही पूरी लुक्स है। अब एक बढ़िया चीज़ ये है कि यहाँ पे पैसेंजर साइड में भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएगा, क्योंकि ये इसका जेड एक्स आई वेरियंट है। और अब आती है भाई एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात। पहले भी हम लोग देखते थे कि स्विफ्ट में जो सीएनजी फिल करने की लीड है वो दूसरी साइड में मिलती थी, ना कि पेट्रोल वाली साइड में। अब भाई पेट्रोल फिल करने की लीड इस साइड में है, लेकिन सीएनजी फिल करने के लीड इस साइड में है। तो अगर आप एक ही पेट्रोल पंप पे जाके खड़े होगे तो पहले आपको पेट्रोल भरवाने के लिए अलग साइड में गाड़ी लगवानी पड़ेगी और सीएनजी भरवाने के लिए अलग साइड में। और ये चीज़ भाई कुछ कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो ये भी एक पॉइंट था, मैंने आपको बता दिया। अब अगर यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है तो कुछ चीज़ बहुत बढ़िया भी है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखो गाइस ये एक बजट सेगमेंट की कार है, बहुत छोटी सी गाड़ी है, लेकिन फिर भी आप लोग मारुति का काम देखो। रियर टायर के पास की जितनी मेटल बॉडी होती है भाई वो पूरी की पूरी प्लास्टिक से कवर कर रखी है, ताकि यहाँ पे रस्टिंग वगैरह का खतरा काफ़ी कम हो जाए। और ये भाई बहुत महंगी महंगी गाड़ियों में हमको देखने को मिलता है। So big thumbs up for Maruti. और अब फाइनली हम लोग आते हैं गाइस गाड़ी की रियर प्रोफाइल की तरफ, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आप लोग यहाँ पे लुक्स देखो, जो कि पहले जैसे बिल्कुल सेम है। एलईडी टेल लैंप्स है, four point reverse parking sensors है, wiper, washer, defogger, high mount stop lamp, सब कुछ है। लेकिन एक जो सबसे बड़ी कमी यहाँ पे है, इस गाड़ी में भाई आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा भी नहीं मिलता है, जेड एक्स आई वेरियंट में भी, जो कि इसका सेकंड टॉप वेरियंट है। रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको सिर्फ और सिर्फ जेड एक्स आई प्लस में मिलेगा, लेकिन उसमें तो भाई सी एन जी आती नहीं है। तो भाई सी एन जी वालों के लिए स्विफ्ट में कोई रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं है, खुद लगवा लेना आपको लगवाना हो। अब उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, आप लोग जैसे ही गाड़ी का टेल गेट ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको नजर आएगा सीएनजी सिलेंडर। अब इसमें क्या नया है भाई, ये तो पहले से ही था। अब पहले क्या था कि यहाँ पे ना आपको स्पेयर टायर लग के मिलता था, जिस वजह से गाड़ी का बूट बिल्कुल ख़त्म था, थोड़ी सी भी जगह नहीं थी। लेकिन अभी आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक लकड़ी का ऐसे तख्ता या फट्टा लगवा के आप लोग अपना थोड़ा सा बूट स्पेस बना सकते हो। लेकिन ये एक नई प्रॉब्लम के साथ में आया है भाई, गाड़ी में आपको स्पेयर टायर ही नहीं मिलेगा। वो ऐसा नहीं है कि यहाँ से हटा के कहीं गाड़ी के नीचे लगा दिया हो, नहीं भाई, स्पेयर टायर है ही नहीं। पता नहीं आजकल क्या हो रहा है, ये कंपनीज़ को एक एक करके सारी कंपनीज़ गाड़ी से स्पेयर टायर हटाती जा रही है। अभी हमने अल्कज़ार में देखा था, वहाँ पे डीजल वेरिएंट में स्पेयर टायर था ही नहीं। अब स्पेयर टायर की जगह यहाँ पे एक ये पंचर रिपेयर किट मिल जाएगी, जिससे अगर छोटा मोटा पंचर है तो आप लोग रिपेयर कर सकते हो, लेकिन अगर टायर में कोई बड़ा कटवट लग जाए तो फिर भाई भूल जाना, फिर तो आपको बड़ी दिक्कत होने वाली है। तो ये एक चीज़ है जो कि मुझे आपको बतानी थी।
अब इसको बंद करके हम लोग गाड़ी के अंदर चलते हैं। अब एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे ना आपको दो दो बटन दिखेंगे इसके टेल गेट में। यार धूप इतनी ज़्यादा है कुछ दिख ही नहीं रहा है। एक बटन ये रहा और दूसरा बटन ये रहा। अब ये एक बटन तो है गाड़ी के टेल गेट को ओपन करने के लिए और दूसरे से आप गाड़ी को लॉक और अनलॉक कर सकते हो। अगर आपको अपने बूट में से कोई सामान निकालना है और गाड़ी आपको अनलॉक नहीं करनी है तो पहले वो दूसरा बटन दबाओ, गाड़ी अनलॉक हो जाएगी और फिर फिर आप टेल गेट खोल सकते हो। भाई गर्मी में बोलने में भी दिक्कत हो रही है। तो भाई गाड़ी का एक्सटीरियर पूरा कवर हो गया है, मैंने आपको सब कुछ दिखा दिया है। अब हम गाड़ी के इंटीरियर में चलते हैं और सबसे पहले तो हम लोग इसका वाइब्रेशन टेस्ट करेंगे कि सीएनजी में कितने वाइब्रेशंस आ रहे हैं अंदर स्टीयरिंग वगैरह पे। सो गाइज अभी हम आ गए हैं गाड़ी के इंटीरियर में। सबसे पहले तो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिलेगा। ये हुई गाड़ी स्टार्ट, थोड़ी थोड़ी सी वाइब्रेशंस के साथ, मतलब हिलती है गाड़ी थोड़ी जब वाइब्रेट होती है क्योंकि बहुत छोटा इंजन है। अब आप लोगों को मैं अपडेट्स दिखाऊं तो यहाँ पे जो बटन नया ऐड हुआ है, इससे आप अपनी गाड़ी को पेट्रोल और सीएनजी पे शिफ्ट कर सकते हो बहुत ईजिली। एक बार दबा के बस पेट्रोल और सीएनजी पे शिफ्ट हो जाएगा। और एमआईडी में जो अपडेट, अरे भाई चुप हो जा, चुप हो जा, चुप हो जा, चुप हो जा, वीडियो ख़राब मत कर। अरे और बाकी ऊपर जो एक और अपडेट हुआ है वो है गाड़ी की एमआईडी में। अब यहाँ पे आपको ये नया वाला मीटर दिख जाएगा सीएनजी के लिए। इस साइड में पेट्रोल का है और इस साइड में सीएनजी का है। बाकी की भाई सारी ज़रूरत की इन्फॉर्मेशन आपको इस गाड़ी की एमआईडी में मिल ही जाती है। Seat belt reminder, trip meter, odometer सब कुछ आपको मिल जाएगा जितने भी काम की चीज़ें होती है। और गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी भाई काफ़ी सही सा लगता है, एनालॉग ही है लेकिन काफ़ी बढ़िया लगता है। और बाकी भाई डैशबोर्ड का लेआउट बिल्कुल सेम ही है पहले जैसा। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिलते हैं, क्रूज कंट्रोल नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको जेड एक्स आई प्लस में जाना पड़ेगा, लेकिन वो भाई सी एन जी में आता ही नहीं है। और भाई ये देखो आप, हाँ यार ये भी एक अलग ही मज़ा है, चिपका देते हैं भाई, जो गाड़ी को लेगा उसको मिलना चाहिए ये मज़ा। बाकी भाई गाड़ी की स्क्रीन के बारे में भाई मैं आपको बताऊं, इसकी स्मूथनेस इतनी बढ़िया है ना, आप लोग ये देखो मतलब कितना स्मूथली ये काम करती है। तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी भाई नीचे आपको फुल्ली ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल रहा है और इसके बटन्स भी काफ़ी बढ़िया है, एकदम प्रीमियम सी साउंड इनसे निकलती है जब हम इसको क्लिक करते हैं, तो ये एक बढ़िया चीज़ है। और नीचे भाई गाड़ी में आपको वायरलेस चार्जर भी मिल रहा है जेड एक्स आई वेरिएंट में, एक टाइप ए का पोर्ट भी है, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट भी है और दो कप होल्डर्स है। की भाई की भी देख लो, की तो वही है यार, ये सालों से यही चलती आ रही है, की का क्या दिखाना। फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन, सेंटर कंसोल देखो तो वही नॉर्मल सा। यहाँ पे आपको दो और पोर्ट मिल जाएंगे पीछे के पैसेंजर्स के लिए, एक टाइप ए का है और एक टाइप सी का है। बाकी थोड़ी ही जगह कुछ टिकट वगैरह आप लोग यहाँ पे रख सकते हो। बाकी सब कुछ भाई वही है पहले जैसा, कोई यहाँ पे चेंज नहीं है। इस साइड में टिकट होल्डर, उस साइड में एक मिरर के नाम पे मजाक। बाकी लाइट वही है भाई, हेलोजन में मिलेगी, मैनुअली डिमिंग I R V M है। और ग्लव बॉक्स देखें, ग्लव बॉक्स भी डिसेंट सही है, कोई ज़्यादा खास नहीं है और कूल्ड भी नहीं है। लेकिन भाई ओवरऑल इस गाड़ी का जो मेन पर्पस है वो है माइलेज निकाल के देना, और माइलेज इतना तगड़ा दे रही है कि अपने पूरे सेगमेंट को खा जाएगी। और अब गाइस माइलेज के साथ साथ गाड़ी में कंफर्ट होना भी बहुत ज़रूरी है, तो हम गाड़ी की रियर सीट का कंफर्ट देखेंगे। पहले हम लोग इस सीट को अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर ले। अरे हो जा, तो भाई मेरी हाइट है सिक्स फीट और ये है मेरी कंफर्टेबल पोजीशन गाड़ी को ड्राइव करने की। अब हम गाड़ी की रियर सीट पे चले गए, देखेंगे सिक्स फीट के बंदे के लिए वहाँ पे कितना स्पेस है। और गाड़ी को स्टार्ट ही रहने देते हैं क्योंकि भाई गर्मी इतनी ज़्यादा है ना। और भाई गाड़ी के रियर साइड का डोर ट्रिम वही है पहले जैसा ही, कोई यहाँ पे चेंज नहीं है। अब आगे तो भाई यहाँ पे सॉफ्ट टच था, लेकिन यहाँ पे आपको हार्ड प्लास्टिक ही मिल रही है। एक छोटा सा बोतल होल्डर स्पीकर है। अब हम इसका स्पेस चेक करते हैं। पहले यार मैं सामान हटा दूँ एक बार। अब देखो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको बताऊँ, स्पेस की बात हम बाद में करेंगे, लेकिन भाई पीछे बैठ के सबसे बढ़िया चीज़ जो मेरे को लगी है, इतनी गर्मी में भी ना एक ठंडी ठंडी सी हवा आ रही है। फिर मेरा ध्यान पड़ा कि भाई यहाँ पे तो इसमें रियर एसी वेंट्स है, ये भाई बढ़िया किया भाई मारुति ने दे दिए, क्योंकि यहाँ पे आर्म रेस्ट तो नहीं है। अब देखने में ऐसा लग सकता है कि शायद एसी वेंट भी ना हो अगर कोई आगे से देखे, लेकिन भाई एसी वेंट्स दे रखे है। अब छोटे से ही है और ये एक ही है भाई, बस इसको दो डायरेक्शन में आप कर सकते हो, लेकिन ऊपर नीचे एक साथ ही होता है। फ्लो को भी आप लोग कंट्रोल कर सकते हो, तो ये भाई काफ़ी बढ़िया चीज़ है। बाकी हम लोग स्पेस की बात करें तो आप लोग नी रूम देखो, आगे अगर सिक्स फीट का बंदा बैठे गाड़ी को ड्राइव कर रहा है तो पीछे सिक्स फीट के बंदे का इतना सारा नी रूम, लेग रूम भी डिसेंट है और थाई सपोर्ट भी डिसेंट है। दो दो आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे। तो ये रही भाई बात गाड़ी की पूरी की पूरी। अब हम बाहर निकल लेते हैं। So guys that's all for the day. यही थी हमारी आज की वीडियो जो कि हमने बहुत ज़्यादा गर्मी में शूट की है, हालत ख़राब हो रखी है। तो प्लीज़ भाई अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। And thanks for watching.